दो अंडे लेने हैं, एक बड़ी प्याज जिसको बारी काट लीजे, दो तीन हरी मिर्चा को बारी चौप कर लीजे, आधा चमच नमक और एक चमच मैगी मसाला, इतनी चीजें लेनी हैं आपको, इसके बाद अंडों को आप एक ग्लास में या किसी भी बाउल में फोर्ड लीजाएं, अब सारी चीजें डालने के बाद इसको अच्छे से फेट लीजें, फिर पैन में तेल लीजे और चारो तरफ फैला लीजे उस तेल को, अब जो आपने अंडे का मिक्स किया हुआ था, फेटा हुआ था उसको डाल दीजें, अब इसको फ्राई होने दीजें, अच्छे से इसको दबा दबा के सेक लीजेगा, फिर दूसरी तरफ पलट दीजें, अब फ्राई होने दीजें, ऐसे बनाके एक बार ओमलेट ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत टेस्टी बनता है, अब दोनों तरफ अच्छे से फ्राई हो जाए, सिख जाए, तब आपको इसको एक पलेट में निकाल लेना है, और खाने के लिए एक परफेक्ट ओमलेट फ्रेडी है, इसको घर पे एक बार ट्राई जरूर करिएगा, मैगी मसाला डालके बड़ा अच्छा लगता है, ट्राई जरूर करिएगा, मज़ा आया, और मैं यह जो मज़ा है, हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ,